दोस्तों, क्या लाल करेगा बॉक्स ऑफिस में कमाल? जैसे कि आप लोगों को पता होगा, amirkhan की मूवी Laal Singh Chaddha को रिलीज होने में अभी भाई साहब सिर्फ चार दिन बचे हैं। Only four day to go for Laal Singh Chaddha. ऐसे में गाइज हम लोग देख रहे हैं कि यार रिव्यू आ रहे हैं इस मूवी के। अगर हम लोग क्रिटिक्स देखें या फिर हम लोग अगर ऑडियंस देखें या फिर सेलिब्रिटी देखें तो amirkhan स्पेशल स्क्रीनिंग हर दिन रख रहे हैं। कल जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि यार शेखर सुमन, मनीष पॉल, शरद केलकर और भी गाइज जो टीवी से जुड़े हुए और बॉलीवुड से जुड़े हुए जो सेलिब्रिटी है उनके रिव्यू आए। और उससे पहले गाइज जो ओवरसीज सेंसर बोर्ड के जो मेंबर हैं उन्होंने भी इस मूवी को मास्टरपीस कहा और पाँच में से चार स्टार दिए। अभी गाइज एक और एक कह सकता हूं कि यार बहुत बड़े डायरेक्टर का रिव्यू आ चुका है, यानी कि Laal Singh Chaddha उन्होंने देखी, कैसी लगी है उन्हें आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमें सपोर्ट करें, आपके सपोर्ट की जरूरत है, यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों आप लोगों को याद होगा कि साल दो हज़ार में amirkhan की ज़िंदगी की सबसे बड़ी मूवी आई थी और वो भी एक क्लैश के साथ आई थी, यानी कि सनी देओल साहब की गदर के साथ रिलीज़ हुई थी, यानी कि लगान। लगान मूवी के जो डायरेक्टर हैं यानी कि आशुतोष गोवारीकर, उन्होंने इस मूवी को देख लिया है। और दोस्तों देखने के बाद उन्होंने जो वर्ड्स बोले हैं वो आप लोगों को ज़रूर सुनना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से गाइज वो रिव्यू दे रहे हैं ऐसा लग रहा है कि ये जो मूवी है ये मास्टरपीस होने वाली है। हालांकि दोस्तों काफ़ी सारे लोग ये बोल के मजाक उड़ाते हैं कि Laal Singh Chaddha उस तरीके से वाइब्स नहीं दे पाएगी जिस तरीके से फॉरेस्ट गंप ने दिया था। वो एक अलग मूवी है और उसकी रीमेक करना या फिर उस वैसे वाला फीलिंग लाना नामुमकिन है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो फॉरेस्ट गंप है, फॉरेस्ट गंप है और उनके जो मेकर्स हैं उन्होंने भी इस मूवी को देखा, यानी कि Laal Singh Chaddha को देखा और उन्होंने जिस तरीके से तारीफ़ की वो आउटस्टैंडिंग है। और दोस्तों आपको बता दूं कि न केवल इंडिया बल्कि अमेरिका, यूएसए में भी इस मूवी का माहौल बन चुका है। जी गाइस, वहाँ पे भी कंट्रोवर्सी चल रही है। वहाँ पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो Laal Singh Chaddha का मतलब जो मूवी है उसको देखना चाहते हैं और वो वही मैजिक एक बार फिर से आ, देखना चाहते हैं कि आखिर इंडिया वालों ने इस मूवी को किस तरीके से बनाया है। हालांकि गाइज लोग कहते हैं कि फ्रेम टू फ्रेम कॉपी हुई है, लेकिन नहीं भाई साहब, जिस तरीके से फॉरेस्ट गंप में अमेरिकन हिस्ट्री के ऊपर मतलब दिखाया गया था, यहाँ पे इंडियन हिस्ट्री, इंडियन आर्मी के ऊपर दिखाया गया है, जो मेरे हिसाब से एक अच्छा चेंज है। और ये बात तो आप लोगों को पता ही होगा कि मेरे ख्याल से जो आम इंडियंस हैं उन्होंने फॉरेस्ट गंप नहीं देखा तो एक फ़ायदा होगा, लेकिन शर्त यही है कि मूवी अच्छी हो, अच्छी हो मूवी।
ऐसे रिलीज से पहले गाइस बोलना मुश्किल है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने इस मूवी को ऑलरेडी देख रखा है, जिस तरीके से आशुतोष गोवारिकर ने देख के इस मूवी को बोला। देखो गाइस उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला फाइव स्टार नहीं बल्कि फाइव गोलगप्पास। उन्होंने पाँच स्टार इस मूवी को दे दिया, यानी कि Laal Singh Chaddha का। और उन्होंने दोस्तों आगे क्या लिखा है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। उन्होंने लिखा love the film and Aamir and Kareena's performance. जी हाँ गाइस, आशुतोष गोवारिकर ये बात बोल रहे हैं। और उन्होंने कहा Atul script adaptation and Advait direction बहुत ज़बरदस्त है, congratulation to entire cast and crew for creating a noble film. इस तरीके से गाइस उन्होंने इस मूवी को रिव्यू दिया है और बहुत ज़बरदस्त तरीके की मूवी बताई है। पाँच में से पाँच गोलगप्पा उन्होंने इस मूवी को दिया है। और अगर गाइज हम लोग देखें कि शुरुआत से इस मूवी के अभी तक जितने भी लोगों के रिव्यू आए हैं, रिएक्शन आए हैं, वो सभी पॉजिटिव आए हैं, पॉजिटिव ही आए हैं, ज़बरदस्त ही आए हैं और किसी भी तरफ से नेगेटिव कुछ हमें देखने को नहीं मिला। हालांकि कल एक आ, मीडिया में वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें अन्नू कपूर, जो आपको पता है कॉमेडियन है, एक एक्टर हैं, काफ़ी अच्छे एक्टर, उन्होंने अपनी मूवी का वो कुछ गाइस प्रमोशन करने आए थे, तो किसी ने गलत समय में एक सवाल पूछ लिया कि भाई amirkhan की मूवी आ रही है Laal Singh Chaddha Boycott चल रहा है, आपका क्या कहना है? बोला कौन सी मूवी आ रही है, मैं मूवी वूवी नहीं देखता। मतलब इस तरीके से उन्होंने कुछ रिएक्ट किया तो सभी लोग बोलने लगे कि अन्नू कपूर ने बेइज्जती मार दी है भाई साहब amirkhan की, amirkhan को कौन नहीं जानता। उन्होंने बोला कि मैं नहीं जानता। तो इस तरीके से गाइस उनका रिएक्शन आया, तो देखते ही देखते उनका जो वो वीडियो है वो वायरल हो गया। और कहीं ना कहीं इस माहौल में जहां बॉलीवुड बॉयकॉट चल रहा है, उस वक्त ऐसी मतलब जो वीडियो है, ऐसे जो आ, कमेंट है वो तेज़ी से वायरल हो रहा है। दोस्तों आपको बता दूं कि Laal Singh Chaddha का जो हाइप है इस वक्त करंट सिनारियो में वो नेक्स्ट लेवल में है। ग्लोबली सुपरस्टार हैं, इंडिया में जितना कमाएंगे उससे ज़्यादा वो बाहर भी कमाने वाले हैं। तो एक बात तो तय है कि Laal Singh Chaddha का हाइप जो है वो इसे ज़बरदस्त ओपनिंग दिलाने में कामयाबी उसको मिलेगी। हालांकि गाइस जो रक्षाबंधन है उसका भी हाइप कम नहीं है। हम लोगों ने देखा है कि amirkhan जब जब साथ में किसी के साथ क्लैश किए उसका भी बेड़ा पार हुआ है। तो आपका क्या है कहना आशुतोष गोवारिकर के इस रिव्यू के बारे में, अपनी राय कमेंट में दो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।